Radhe Krishna friends friends life में हर कोई आगे बढ़ना चाहता है, हर कोई सक्सेस चाहता है और ख़ासकर वो बच्चे जो अभी अभी कॉलेज से निकले हैं, जो अभी अभी अपनी एजुकेशन पूरी करके निकले हैं, तो वो सारे बच्चे जो नया नया जॉब ज्वाइन करते हैं, जो नया नया पैसा कमाना शुरू करते हैं, वो चाहते हैं कि उनको सक्सेस मिले। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता रही हूँ कुछ ऐसी tips for the youngsters. I am going to give you some tips for youngsters. कुछ ऐसी टिप्स दे रही हूँ, आप उनको फॉलो कीजिए एंड सक्सेस को अपने पीछे दौड़ने पर मजबूर कर दीजिए। फ्रेंड्स, सही आप कोई जॉब ज्वाइन करते हैं, कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं, don't go in comfort zone. उस बिजनेस, उस जॉब के कंफर्ट जोन में जैसे ही आप गए, तैसे ही आप सोचिए आपने सक्सेस को पीछे धक्का मार दिया, क्योंकि आपकी लाइफ जैसी कंफर्ट जोन में जाएगी आप और ज़्यादा मेहनत नहीं करना चाहेंगे और ज़्यादा सक्सेसफुल होने के लिए और कुछ नहीं करना चाहेंगे। तो कोशिश कीजिए एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट कर लीजिए, जिससे कि आप कंफर्ट जोन से बाहर निकलते ही you are on the path to success. Friends, हमेशा आप सपोज आप एक बिजनेस मैन बनना चाहते हैं तो आप वही बिजनेस सेलेक्ट कीजिए जो आपका शौक है, जिस चीज़ में आपको बचपन से इंटरेस्ट रहा, उसी को अपना बिजनेस बनाइए। अब आप जिस काम के अंदर पूरी लगन से, पूरी मेहनत से लगे हुए हैं, तो आप सक्सेसफुल कैसे नहीं होंगे फ्रेंड्स? मुझे ये बताइए, सक्सेस मिलेगी ना? आपने नया बिजनेस स्टार्ट किया, आप नहीं, भगवान ना करे, खुदा ना खास्ता, आप अनसक्सेसफुल हो गए, अब आप तो पछताने लग गए, आप तो रोने लग। तो सुनो भाई, अपनी उस बिजनेस या किसी चीज़ के अनसक्सेसफुल होने पर मत रोइए, मत पछताइए। आपको क्या करना है, आपको ये देखना है कि जो एफर्ट्स मैंने किए थे उन एफर्ट्स में मेरी क्या गलती रह गई जो मैं अनसक्सेसफुल हो गई, उन गलतियों में सुधार लाइए। अनसक्सेसफुल होकर रोने की बजाय, रिपेंटेंस की बजाय अपने उन एफर्ट्स को इम्प्रूव कीजिए, जिससे कि next time when you make efforts again you get success. आपकी तीसरी बात आपको जो ध्यान रखने वाली वो ये है। फिर आप जो भी काम करते हैं, मान लो कि आपने कोई बिजनेस स्टार्ट कर लिया, कोई एंटरप्रेन्योरशिप आपने स्टार्ट कर ली, तो उसमें आप क्या करेंगे कि आप लोग उसमें जो भी टीम लेते हैं तो उस टीम में सबसे पहली बात, you have to select the persons you know, and उन जानकार लोगों में से भी किसी धोखेबाज को अपना उसमें एंट्री मत दीजिए। हमेशा अपने विश्वसनीय लोगों को ही अपने साथ लेकर चलिए, जिन पर आपको पूरा विश्वास हो कि आपकी एब्सेंस में ये कोई भी काम गड़बड़ नहीं करेंगे। तो ये आपको एक बात और ध्यान रखने की है। और जो भी आप जो भी काम करते हैं उसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस से काम कीजिए, अपने ऊपर विश्वास रखिए। आत्मविश्वास सक्सेसफुल होने की पहली सीढ़ी है, तो उस पहली सीढ़ी को मिस मत कीजिए। आप कॉन्फिडेंटली जब काम शुरू करते हैं, ओवर कॉन्फिडेंस होने को नहीं कह रही मैं फ्रेंड्स, एक बात ध्यान रखिए, ओवर कॉन्फिडेंस एंड कॉन्फिडेंस ये दोनों अलग अलग बातें हैं। ओवर कॉन्फिडेंस होने का मतलब अहम ब्रह्मास्मि, जो नो मैंने कह दिया, जो मैं कर रहा हूँ वही सही है, वही no no don't be over confident, but have confidence on yourself and you start the work. आपको सक्सेस डेफिनेटली मिलेगी। फ्रॉम माई साइड मैंने आपको ऐसी टिप्स दी हैं, if you follow them you are going to get success hundred percent. So friends, wish you all the best. See you soon. Bye.